नमस्कार दोस्तों, namaste english में फिर से आपका एक बार स्वागत है। हमेशा की तरह आज मैं फिर आपके लिए एक नया सेशन लेके आया हूँ और यह सेशन आपको अंग्रेजी बोलने और लिखने में काफ़ी लाभदायक साबित होगा। आइए इसके पहले आज के सेशन की शुरुआत करें। मैं आपको एक जानकारी दे दूं, जैसा कि मैंने आपसे पहले भी कहा है, यदि आप अंग्रेजी बोलना चाहते हो, फर्राटेदार अंग्रेजी बोलना चाहते हो तो देर ना करें, आज ही प्ले स्टोर से namaste english app डाउनलोड कीजिए और अनलिमिटेड अकाउंट ज्वाइन कीजिए। अनलिमिटेड अकाउंट ज्वाइन करने से आप यहाँ बिना किसी की मदद से फर्राटेदार अंग्रेजी बोलना सीख सकते हैं। तो चले आज के सेशन की ओर।
आज के लेसन में हम Dare का यूज़ सीखेंगे कि अंग लिखने और बोलने में Dare का उपयोग हम कहाँ कहाँ कर सकते हैं। Dare का प्रयोग, जो कि एक मॉडल वर्ब है, किसी की कार्रवाई को चुनौती देना, उत्तेजित करना के उद्देश्य से किया जाता है। कहीं-कहीं या कई मामलों में इसका अर्थ भिन्न भी हो सकता है। जैसे यदि आप किसी को साहस देना चाहते हैं या यदि आप उसे बोल सकते हैं उसे कठोर हो जाना चाहिए, जैसे चीज़ों का अर्थ निकालना है या देना है या संबोधन करता है, तो हम Dare का प्रयोग करते हैं। ग्रामर के पॉइंट ऑफ व्यू से Dare अलग-अलग दो तरीकों से प्रयोग में आता है। एक तो Dare का प्रयोग मुख्य क्रिया यानी मेन वर्ब के रूप में होता है और दूसरा Dare का उपयोग सहायक क्रिया या एक्सिलरी वर्ब के रूप में होता है। ठीक है, आइए और दोनों ही केस में मुख्य क्रिया के रूप में Dare का अर्थ साहस करना, हिम्मत या चुनौती देना होता है। आइए हम Dare के कुछ उदाहरण जानते हैं। जैसे यदि आप कहना चाहें उसने अपने दुश्मन का सामना करने की हिम्मत दिखाई, तो इसको अंग्रेजी में आप बोलेंगे He dares to face his enemy. यदि आप कहना चाहते हो मैंने कहने की हिम्मत की थी कि तुम झूठे हो, हाँ, तो इसका इंग्लिश में हम लिख सकते हैं I dare to say that you are a liar. अगर आपको कहना है, यदि हमें कहना है उन्होंने अपनी जान जोखिम में डालने का साहस किया, तो अंग्रेजी में हम कहेंगे they will dare to face the robber. मुझे आशा है कि ये सेशन आपके लिए यूज़फुल रहा होगा और आप Dare का उपयोग करना सीख गए होंगे। इसी तरह के अन्य लेसन को देखने के लिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए namaste english को सब्सक्राइब करना ना भूलें।